नमस्कार विद्यार्थियों, मैं B S Rajawat mission Gyan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, एग्रीकल्चर अपन देख रहे थे, एग्रीकल्चर के तीन वीडियोस हैं अपन बना चुके हैं, चौथे वीडियोस की बात अपन कर रहे हैं। तो देखिए, आज अपन देखेंगे एग्रीकल्चर से जुड़े हुआ चौथा पार्ट है। इसमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना बड़ा महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, महत्वपूर्ण बिंदु है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। देखिए, सबसे पहली बात तो दोस्तों आती है कि बीमा क्यों करवाया जाता है। सबसे पहली बात है बीमा क्यों करवाया जाता। आजकल वस्तुओं का भी हम बीमा करवाते हैं, लाइफ का भी हम बीमा करवाते हैं। देखो, आजकल तो हर चीज़ का बीमा होता है, हैं? स्वास्थ्य का बीमा होता है, दुर्घटना का बीमा होता है, लाइफ का बीमा होता है, कार का बीमा होता है, मोटरसाइकिल का बीमा होता है, दुकान का बीमा, मकान का बीमा, गोदाम का बीमा, दुर्घटना दुर्घटना का बीमा, आग का बीमा, सभी प्रकार के बीमे होते हैं। तो पहली बात तो बीमा करवाया क्यों जाता है? बीमा करवाया जाता है संभावित जोखिम से अपने आप को बचाने के लिए। संभावित जोखिम से अपने आप को बचाने के लिए बीमा करवाया जाता है। अब हमारे को यहां पढ़ना है फसल बीमा। फसलों का बीमा क्यों करवाया जाता है? तो दोस्तों, किसान, ऐसा तो नहीं कि किसान ने सुबह फसल बोई और शाम को प्रोडक्शन मिल जाता है। किसान बोता है और जब तक उसको प्रोडक्शन मिलता है इस दौरान चार पाँच महीने का टाइम लगता है। और इस चार पाँच महीने के पीरियड में फसल के साथ में कई प्रकार की संभावित जोखिमें होती है, जैसे अतिवृष्टि का हो जाना, अनावृष्टि का हो जाना, ओलावृष्टि का हो जाना, कि फसल के कीड़ा लग जाना, पकी पकाई फसल के आग लग जाना। तो इस प्रकार की फसल से जुड़ी हुई संभावित जोखिमें होती है और इन्हीं जोखिमों से बचाने के लिए किसान अपनी फसल का क्या करवाता है, बीमा करवाता है। तो पहली तो बात आती है बीमा करवाया क्यों जाता है। बीमा करवाया जाता है संभावित जोखिमों से अपने आप को बचाने के लिए बीमा करवाया जाता है। दोस्तों, अपन पढ़ रहे हैं फसल बीमा। तो देखिए, भारत में फसल बीमे की शुरुआत है वो उन्नीस सौ पिचासी में हो गई थी। उन्नीस सौ पिचासी में वृहद फसल बीमा योजना प्रारंभ की गई थी। वृहद फसल बीमा योजना प्रारंभ की गई थी उन्नीस सौ पिचासी में। इस योजना का नाम बदला उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में और उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में इसका नाम बदल के कर दिया राष्ट्रीय फसल बीमा योजना। राष्ट्रीय फसल बीमा योजना इसका नाम कर दिया। दोस्तों, 2016 में प्रारंभ हुई है प्रधानमंत्री फसल बीमा, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना बड़ी महत्वपूर्ण योजना है, इसके प्रश्न कई एग्जाम से पूछे हुए हैं। ध्यान रखना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की हम बात करें तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की अगर पूछे कि घोषणा, तो इसकी घोषणा हुई थी तेरह जनवरी तेरह जनवरी 2016 को। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की घोषणा 13 जनवरी 2016 को की गई थी। 13 जनवरी 2016, 13 जनवरी 2016 को। और अगर ये पूछे कि इसको प्रभावी कब से किया गया है, इसको प्रभावी किया गया 15 जुलाई 2016, 15 जुलाई 2016 से इसको प्रभावी कर दिया गया है। दोस्तों ये पूछ ले कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत किस फसल, तो खरीफ की फसल के साथ में ये शुरुआत हुई है, क्योंकि स्वाभाविक है जुलाई में इसकी शुरुआत हुई, जुलाई में इसको प्रभावी किया गया, तो जुलाई में जो फसल होती है वो कौन सी होती है, खरीफ की फसल होती है। तो देखिए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की घोषणा 13 जनवरी 2016 को नरेंद्र मोदी ने की थी और इसको 15 जुलाई 2016 से प्रभावी कर दिया गया है खरीफ की फसल के साथ में। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, इसमें प्रावधान ये है बेटो कि यदि किसान अपनी फसल का बीमा करवाता है, अगर किसान खरीफ की फसल का बीमा करवाता है तो उसको दो परसेंट प्रीमियम देना पड़ेगा। अगर किसान रबी की फसल का बीमा करवाता है तो उसको 1.5 परसेंट प्रीमियम देना पड़ेगा। और अगर व्यापारिक फसलों का बीमा करवाता, व्यापारिक फसलों का बीमा करवाता है तो पाँच परसेंट प्रीमियम देना पड़ेगा। तो देखिए, खरीफ की फसल का अगर बीमा करवा रहा तो किसान को दो परसेंट प्रीमियम देना है, रबी की फसल का करवा रहा तो एक पॉइंट पाँच परसेंट प्रीमियम देना है, और व्यापारिक फसलों का करवा रहा तो पाँच परसेंट प्रीमियम देना है। बाकी जो शेष प्रीमियम बचेगा, इनके अलावा जो प्रीमियम बचेगा उसका पचास परसेंट तो कौन देगी, उसका पचास परसेंट तो पचास परसेंट है ये तो केंद्र सरकार देगी, केंद्र सरकार देगी, और पचास परसेंट हैं वो संबंधित राज्य की सरकार देगी, राज्य सरकार देगी, और किसान की फसल का क्या हो जाएगा, बीमा। फॉर एग्जाम्पल एक उदाहरण मैं आपको देता हूं। मान लीजिए किसान ने अपनी खरीफ की फसल का बीमा करवाया, ठीक है साहब, खरीफ की फसल है और बीमे का प्रीमियम आ रहा है सौ रुपये, एक उदाहरण है, कितने रुपए, सौ रुपये। कितने पार्टनर हो गए इसके, इसके पार्टनर हो गए तीन।
एक तो कौन हो गया? फार्मर, एक हो गई सेंट्रल गवर्नमेंट और एक हो गई स्टेट गवर्नमेंट। अब चूंकि फसल काई की है, खरीफ की है, तो खरीफ की फसल का किसान को कितना परसेंट देना? दो परसेंट। तो इन सौ में से दो रुपये तो कौन देगा? किसान को देना पड़ेगा। बाकी कितना बच गया? बाकी बच गया अट्ठानवे रुपये। अब अट्ठानवे रुपये बचे, इन अट्ठानवे से अट्ठानवे का पचास परसेंट कितना होता है? उनचास रुपये केंद्र सरकार देगी, उनचास रुपये राज्य सरकार देगी, टोटल कितने हो गए? सौ रुपये हो गए। और किसान की फसल का क्या हो गया? बीमा हो गया। जैसे ही किसान की फसल का बीमा हुआ, जिस दिन किसान ने अपनी फसल का बीमा करवाया उस दिन से लेकर फसल की कटाई के चौदह दिन बाद तक, जिस दिन किसान ने फसल का बीमा करवाया उस दिन से लेकर फसल की कटाई के चौदह दिन बाद तक यदि किसान की फसल को किसी प्राकृतिक आपदा के कारण कोई नुकसान हो जाता है, चाहे वो अतिवृष्टि हो, चाहे अनावृष्टि हो, चाहे ओलावृष्टि हो, चाहे कीड़ा लग गया हो, किसी या पकी पकाई फसल के आग लग गई हो, किसी भी कारण से किसान की फसल को अगर कोई क्षति हुई है तो ध्यान रखना बीमा कंपनी है उसकी किसान को क्या देगी? क्षतिपूर्ति देगी। ये प्रावधान प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत किया गया है। अब दोस्तों ध्यान रखना, इसमें भी ध्यान रखें, रिस्क कवर कब से है, कब से कब तक है? बीमा तिथि से लेकर फसल की कटाई के चौदह दिन बाद तक। यदि फसल को किसी प्राकृतिक आपदा के कारण कोई क्षति हुई है तो बीमा कंपनी उसके किसान को क्षतिपूर्ति देती है। अब ध्यान रखना, बीमा करने वाली बॉडी है वो भी दो प्रकार की होती है। बीमा बीमा करने वाली बॉडी दो प्रकार की है, एक तो है एलआईसी और एक है जीआईसी। जीआईसी बेटा एलआईसी है ये तो जीवन का बीमा करती है, जीवन बीमा, ह्यूमन लाइफ का बीमा करने वाली बॉडी है वो एलआईसी है। और वस्तुओं और सेवाओं का बीमा, गुड्स एंड सर्विस, वस्तुओं और सेवाओं का जो बीमा किया जाता है वो जीआईसी के द्वारा किया जाता है। एलआईसी की स्थापना है वो हुई थी एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को, इसलिए एक सितंबर को एलआईसी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और जीआईसी की स्थापना है वो हुई थी चौबीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। चौबीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को बेटा जी किसकी स्थापना हुई है? जीआईसी की स्थापना हुई है। कई बार हमारे से ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि आ, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसके अधीन आती है, तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जीएसआई जीआईसी के अधीन आती है। ध्यान रखना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसका पार्ट है? जीआईसी का पार्ट है। अब देखिए लिखा क्या है इसमें, ये देख लेते हैं।
राष्ट्रीय फसल बीमा योजना के स्थान पर श्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 13 जनवरी 2016 को घोषित की है। ये योजना एक राष्ट्र एक योजना की थीम पर आधारित, एक राष्ट्र एक योजना की थीम के ऊपर ये योजना आधारित है। इस योजना के अंतर्गत किसानों को खरीफ की फसल का दो प्रतिशत, ये याद रखना है, खरीफ की फसल का दो प्रतिशत, रबी की फसल का एक पॉइंट पाँच प्रतिशत, व्यापारिक फसलों का पाँच प्रतिशत प्रीमियम देने का प्रावधान किया गया है तथा शेष प्रीमियम का पचास प्रतिशत केंद्र सरकार के द्वारा और पचास प्रतिशत राज्य सरकार के द्वारा दिया जाने का प्रावधान किया गया है। यह योजना 15 जुलाई 2016 से प्रभावित हुई है। कौन सी फसल के साथ? खरीफ की फसल के साथ ये योजना प्रभावी की गई है। अब देखिएगा, राजस्थान की एग्रीकल्चर से जुड़े हुए कुछ प्रमुख नोट हैं जो विभिन्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं, आर्थिक समीक्षा से जुड़े हुए नोट हैं। ये नोट आपको बहुत गहराई से, बहुत ध्यान से सुनना चाहिए और देखना चाहिए। देखिएगा, पहला है कि राजस्थान में भारत के कुल कृषि क्षेत्रफल का 11.2 प्रतिशत भाग है। ध्यान रखना, भारत का जो कुल कृषि योग्य भाग है उसका 11.2 प्रतिशत है वो हमारे राजस्थान में है। पहली बात, राजस्थान की 62 परसेंट जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है। ध्यान रखना, राजस्थान की 62 परसेंट जनसंख्या है वो रोजगार के लिए कृषि पर डिपेंड है। कार्यशील जनसंख्या का 62 परसेंट है। फिर है राजस्थान में भारत के सतही जल संसाधन का 1.16 परसेंट है। बेटा सबसे बड़ी समस्या यही है। <clears throat> आपको पता है क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा प्रदेश है। आ, भारत की भारत का 10.41 प्रतिशत क्षेत्रफल राजस्थान के हिस्से में है, पर भारत का जो ग्राउंड वाटर है, सतही जल संसाधन है, वो केवल 1.16 परसेंट ही राजस्थान में है। फिर है, मैंने बताया था बाजरा, सरसों, राई, मेथी, जीरा, धनिया, ग्वार, मोट, इनके उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। मैंने बताया भी था कि प्रश्न पूछा गया कि राजस्थान को सरसों का राज्य क्यों कहा जाता है, क्योंकि सरसों के उत्पादन में भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। पांचवा बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, वीडियो में भी ये प्रश्न पूछा और कॉलेज लेक्चरर में भी ये प्रश्न पूछा। वीडियो के एग्जाम में प्रश्न पूछा था कि राजस्थान में सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो राजस्थान में सरसों अनुसंधान केंद्र शेवर भरतपुर में है, शेवर भरतपुर में है। और कॉलेज लेक्चरर के एग्जाम में प्रश्न पूछा गया कि सेवर भरतपुर में सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी, तो ध्यान रखना 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। तो देखिए राजस्थान में सरसों अनुसंधान केंद्र शेवर, सेवर भरतपुर में है और इसकी स्थापना 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। ये प्रश्न वीडियो में पूछा हुआ, ये कॉलेज लेक्चरर में पूछा हुआ है।
ध्यान रखना, ये प्रश्न पटवार के एग्जाम में पूछा हुआ है कि देश का प्रथम मसाला पार्क है, देश का प्रथम मसाला पार्क है वो कहाँ है? तो देश का प्रथम मसाला पार्क है वो बेटा जी जोधपुर में है। देश का प्रथम मसाला पार्क जोधपुर में है, रामपुरा जोधपुर में। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 2012 को हुई थी। 7 अप्रैल 2012 को इसकी स्थापना हुई थी। तो ये तो पहला पार्क है मसाला पार्क। और अगर द्वितीय मसाला पार्क पूछता तो कोटा में है। द्वितीय पूछे तो द्वितीय कहाँ है? कोटा में है। ये प्रश्न बेटो पटवार के एग्जाम में पूछा हुआ है। फिर है भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल चावल है, राजस्थान की प्रमुख खाद्यान्न फसल गेहूं है, और केवल पश्चिमी राजस्थान की बात करें तो पश्चिमी राजस्थान की प्रमुख खाद्यान्न फसल है वो बाजरा है। भारत की पूछता है चावल, राजस्थान की पूछता है गेहूं, पश्चिमी राजस्थान की पूछता है तो पश्चिमी राजस्थान की क्या है? बाजरा है। फिर आप देखिए मिट्टी की क्षारीयता, क्षारीयता का मतलब है मिट्टी में नमक की मात्रा का बढ़ जाना। मिट्टी की क्षारीयता को कम करने के लिए खाद के रूप में जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। मिट्टी की क्षारीयता को कम करने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। लवणीयता को कम करने के लिए रॉक फॉस्फेट का प्रयोग किया जाता है और अम्लीयता को कम करने के लिए खाद के रूप में चूना पत्थर का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखने की बातें हैं। ये प्रश्न थर्ड ग्रेड टीचर्स में पूछा हुआ है कि सूढ़ क्या होती है। बेटा जी ध्यान रखना, सूढ़ क्या होती है, तो पेपर सेट ने बड़े मजे लिए, प्रश्न डाल दिया सूढ़ क्या होती है। पहला विकल्प दिया एक प्रकार का कांटा, तो अपन तो गांव के लोग हैं, अरे वो सूढ़ नहीं होती, वो तो सूढ़ होती है। और यहाँ पूछा सूढ़, तो सूढ़ क्या है? खेत की जुताई करने से पहले झाड़ जंजाड़ को साफ करना क्या कहलाता है? सूढ़ कहलाता है। तो झाड़ जंजाड़ को साफ करना क्या कहलाता है? सूढ़ कहलाता है। फिर देखिएगा ये सेकंड ग्रेड में पूछा हुआ प्रश्न है कि राजस्थान में माल्टा या किन्नू का सर्वाधिक उत्पादन। राजस्थान में माल्टा या किन्नू का सर्वाधिक उत्पादन है वो गंगानगर में होता है और संतरे का <clears throat> सर्वाधिक उत्पादन झालावाड़ में होता है। इसीलिए दोस्तों ध्यान रखना झालावाड़ है, इसको राजस्थान का नागपुर कहा जाता है। ये प्रश्न पीएसआई के एग्जाम में पूछा हुआ है। पीएसआई के एग्जाम में प्रश्न दिया था कि राजस्थान का छोटा नागपुर किसे कहा जाता है, तो राजस्थान का छोटा नागपुर है वो झालावाड़ को कहा जाता है। फिर आप देखिएगा ये सारे प्रश्न कहीं न कहीं आए हुए हैं। ये आरपी राजस्थान पुलिस के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है कि राजस्थान का नागौर जिला किस कृषि उपज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो राजस्थान का नागौर जिला हरी मेथी कह दो, पान मेथी कह दो, कसूरी मेथी कह दो, खुशबूदार मेथी कह दो, इसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। हरी मेथी कह दो, पान मेथी कह दो, खुशबूदार मेथी कह दो, कसूरी मेथी कह दो, इसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध कौन सा जिला है? नागौर है। फिर है ये प्रश्न एलडीसी के एग्जाम में पूछा हुआ है। पहले प्रश्न बता दूं, प्रश्न पूछा कि राजस्थान में अमेरिकन या लंबे रेशे वाली कपास का सर्वाधिक उत्पादन, तो राजस्थान में अमेरिकन या लंबे रेशे वाली कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन है वो होता है बेटा गंगानगर में। राजस्थान में देसी कपास है वो तो हनुमानगढ़ में होती है।
देसी कपास तो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? हनुमानगढ़ में। और अमेरिकन या लंबे रेशे वाली कपास है वो कहाँ होती है? गंगानगर में होती है। ध्यान रखें, कपास को स्थानीय भाषा में बनिया कहते हैं। कपास को स्थानीय भाषा में बनिया या नरमा कहा जाता है। ये बनिया वाला प्रश्न थर्ड ग्रेड में पूछा हुआ है। फिर राजस्थान में सर्वाधिक बंजर भूमि है वो जैसलमेर जिले में है। राजस्थान में सर्वाधिक बीहड़ भूमि है वो धौलपुर जिले में है। बंजर भूमि ऐसी होती है जो कृषि के लिए अनुपयुक्त होती है। बीहड़ भूमि वो होती है जिसमें आ, पेड़ होते हैं, उसमें बीहड़ भूमि में गहरे गड्ढे होते हैं जहाँ कृषि नहीं की जाती। तो बंजर भूमि तो जैसलमेर में और बीहड़ भूमि कहाँ है? धौलपुर में है। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई कुएं और नलकूपों से होती है। ध्यान रखना, राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई कुएं और नलकूपों से होती है। इसमें भी आपको ध्यान रखना है। सिंचाई के संबंध में अगर पूछे कि कुएं और नलकूप, कुएं कुओं और नलकूपों से, नलकूप, कुएं और नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई जो होती है वो तो जयपुर जिले में होती है। ठीक है साहब, जयपुर में। अगर तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई पूछे, तालाबों से, तो तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई भीलवाड़ा में होती है। और बेटा वो नहरों से सर्वाधिक सिंचाई पूछे तो नहरों से सर्वाधिक सिंचाई है वो गंगानगर जिले में होती है। ये ध्यान रखने की बात है। अभी मैंने बताया था, ये प्रश्न मैं पहले बता चुका हूँ, ये पूछा भी जा चुका है। राजस्थान में जोतों का औसत आकार दो पॉइंट तिहत्तर हेक्टेयर है और भारत में एक पॉइंट पंद्रह हेक्टेयर है। राजस्थान की आर्थिक समीक्षा का डाटा है जो कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। फिर है राजस्थान की जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान है 2021-22 में, 2021-22 में, 2021-22 में स्थिर मूल्यों पे अट्ठाईस पॉइंट पिचासी प्रतिशत रहा है। ध्यान रखना, राजस्थान की जीडीपी में, जीडीपी होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद, उसमें कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी स्थिर मूल्यों पे अट्ठाईस पॉइंट पिचासी प्रतिशत रही है। फिर है राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? तो राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसल है वो बाजरा है। फिर राजस्थान में झूमिंग कृषि किन जिलों में की जाती रही है? तो राजस्थान में झूमिंग कृषि बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, उदयपुर है, इन जिलों में की जाती है, यानी पहाड़ी क्षेत्रों में इस प्रकार की खेती की जाती रही है। फिर अपन ये बात कर चुके हैं कि भारत में होहोबा जोजोबा उन्नीस सौ पैंसठ में लाए हैं, कहाँ से लाए? इजराइल से लाए हैं। और कौन सी संस्था लेके आई थी? काजरी के द्वारा ये पौधा है लाया गया है। काजरी है क्या? काजरी राष्ट्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान है।
संस्थान है और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और मुख्यालय मैंने बताया था जोधपुर, और ये मैंने बताया कि ये प्रश्न वीडियो के एग्जाम में पूछा हुआ है। ध्यान रखना, 27 फरवरी 2009 को राजस्थान में प्रथम राज्य किसान आयोग का गठन किया गया था और जिसने अपना काम 26 नवंबर 2011 से प्रारंभ किया था। हुँ? और आपको ये भी पता है कि राजस्थान के प्रथम जो किसान आयोग है इसके अध्यक्ष बनाए गए थे सांवरमल चौधरी, जो जिनकी डेथ हो चुकी है, तो सांवरमल चौधरी इसके अध्यक्ष थे। फिर हैं भारत में प्रथम कृषि गणना 1970-71 में हुई थी और कृषि गणना हर पाँच साल में होती है और ये करवाता है सहकारिता विभाग, कृषि की गणना करवाता है। 2015 अभी जो डाटा है 2015-16 की गणना का और 2015-16 की गणना है वो दसवें क्रम की गणना है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। 15-16 की और 15-16 की गणना कौन से क्रम की है? दसवें क्रम की गणना है। फिर है ये प्रश्न भी पूछा हुआ है एलडीसी के एग्जाम में कि राजस्थान सरकार की वर्तमान कृषि प्रोत्साहन नीति 17 दिसंबर 2019 की है। ध्यान रखना, तारीख सही पूछे तो 17 सितंबर 2019। यह पूछे कि राजस्थान सरकार की वर्तमान कृषि प्रोत्साहन नीति कब की है? राजस्थान सरकार की वर्तमान कृषि प्रोत्साहन नीति है वो मेरे बच्चों ध्यान रखना 17 सितंबर 2019 की है और इस नीति का उद्देश्य रखा गया 2022 तक किसानों की आय को दुगना करने का टारगेट है, वो इस नीति में रखा गया। फिर राजस्थान सरकार की वर्तमान राज्य कृषि नीति कब की है? तो 26 जून 2013 की राजस्थान राज्य की वर्तमान कृषि नीति है। देश की प्रथम जैतून रिफाइनरी, तो देश की पहली जैतून रिफाइनरी अपने राजस्थान में, राजस्थान में कहाँ? लूणकरणसर, और लूणकरणसर कहाँ है? बीकानेर में है। फिर अब राजफेड नाफेड आया था, अभी थोड़ी देर पहले बातें की थी। तो राजफेड है, राजफेड की स्थापना 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। नाफेड की स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। ट्राइफेड, ट्राइफेड हैं वो अनुसूचित जातियों से संबंधित, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में की गई थी। फिर दोस्तों राजस्थान में खजूर की खेती को प्रोत्साहित करने के लिए जैसलमेर में सागर भोज का एक जगह है, वहां पर सेंटर ऑफ एक्सेलेंस स्थापित किया गया है। फिर ध्यान रखना मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना जो भी मैंने बताया था 19 फरवरी, 19 फरवरी 2015, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना जो कि 19 फरवरी 2015 को सूरतगढ़ गंगानगर से प्रारंभ की गई थी, इसका स्लोगन है स्वस्थ धरा और खेत हरा, और इसमें भी केंद्र और राज्य सरकारों की हिस्सेदारी है वो साठ अनुपात चालीस है। ये बात तो पहले भी आ चुकी है कि पहली जैतून रिफाइनरी लूणकरणसर बीकानेर में स्थापित की गई है। फिर अपन बात करते हैं 2019-20 में राजस्थान में खाद्यान्नों का उत्पादन 222.45 लाख मीट्रिक टन तिलहन का, सत्यासी पॉइंट पंद्रह लाख मीट्रिक टन अनाजों का उत्पादन 222.45 लाख मीट्रिक टन, तिलहन का सत्यासी पॉइंट पंद्रह लाख मीट्रिक टन, दलहन का अड़तालीस पॉइंट अट्ठासी लाख मीट्रिक टन रहा है। यानी अनाज कितना रहा है, तिलहन कितना रहा है, दलहन कितना रहा है, ये अलग-अलग डाटा इसमें दिए गए हैं जो कि आर्थिक समीक्षा का डाटा है। फिर है प्रमुख अनुसंधान केंद्र, राजस्थान में प्रमुख कृषि से जुड़े हुए प्रमुख अनुसंधान केंद्र कहाँ है। तो अगर आपसे पूछे कि राजस्थान में केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ है, राजस्थान में केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा में है और दुर्गापुरा कहाँ है, जयपुर में है। अगर पूछता है कि राजस्थान में केंद्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ है, केवल अनुसंधान केंद्र, तो केंद्रीय अनुसंधान केंद्र उदयपुर में है। ध्यान रखें, अगर ये पूछता है कि राजस्थान में कृषि अनुसंधान निदेशालय कहाँ है, तो राजस्थान में कृषि अनुसंधान निदेशालय है वो जयपुर में है। फिर है मसाला अनुसंधान केंद्र, राजस्थान में मसाला व बीज अनुसंधान केंद्र, मसाला व बीज, मसाला व बीज, राजस्थान में मसाला व बीज अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो राजस्थान में मसाला व बीज अनुसंधान केंद्र तबीजी में है और तबीजी कहाँ है, अजमेर। ध्यान रखना, पर्टिकुलर जगह डुमाड़ा, डुमाड़ा पर्टिकुलर पहले से, तबीजी निकटतम कस्बा है और जिला कौन सा है, अजमेर। ये प्रश्न भी खूब पूछता है। सरसों अनुसंधान केंद्र की बात अपन ने की थी कि राजस्थान में सरसों अनुसंधान केंद्र, ये ध्यान रखना, ये जो अनुसंधान केंद्र तबीजी में, इसकी स्थापना 2000 में हुई थी, अप्रैल 2000 में, ठीक है साहब। फिर है सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में है, जिसकी स्थापना 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी, ये अभी थोड़ी देर पहले अपन ने देखा ही था। राजस्थान में बेर व खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो राजस्थान में बेर व खजूर अनुसंधान केंद्र बेटा वो बीकानेर में है। फिर है राजस्थान में राष्ट्रीय कृषि फार्म कहाँ है, तो राजस्थान में राष्ट्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़ में है और सूरतगढ़ कहाँ है, सूरतगढ़ गंगानगर में है। फिर है होहोबा कृषि फार्म या होहोबा कृषि अनुसंधान केंद्र, तो बेटा जी ये दंड जयपुर में और फतेहपुर सीकर में, तो जयपुर और सीकर, जयपुर में तो कहाँ दंड और सीकर में कहाँ फतेहपुर, यहाँ पे होहोबा अनुसंधान केंद्र है। फिर है शुष्क वन अनुसंधान केंद्र, इसको आफरी कहते हैं, आफरी, आफरी का मुख्यालय वो भी कहाँ, जोधपुर में, काजरी भी जोधपुर में और आफरी भी कहाँ, जोधपुर में है। अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी व नवाचार प्रशिक्षण केंद्र, तो ध्यान रखना अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी व नवाचार प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है, जयपुर में है। केंद्रीय कृषि फार्म कहाँ है, तो केंद्रीय कृषि फार्म जैतसर में है और जैतसर कहाँ है, गंगानगर में है। फिर है केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान, तो केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बिछवाल में है और बिछवाल कहाँ है, बिछवाल बीकानेर में है। ये बेटा अब बात आती है कृषि से जुड़ी हुई प्रमुख मंडियां। प्रमुख कृषि मंडियां कौन कौन सी हैं? पहला है संतरा मंडी। तो बेटा कृषि मंडी याद करने में बहुत आप तो ये ध्यान रख लेना, जनरली जिस कृषि उपज का उत्पादन जहां हो रहा है, सर्वाधिक उत्पादन जहां हो रहा है, उसकी मंडी भी प्राय वही है। तो ये याद करने की बहुत आसान सी एक ट्रिक मान लीजिए आप। तो देखिए संतरा मंडी, तो राजस्थान में संतरा सबसे ज़्यादा झालावाड़ में होता है, तो संतरा मंडी कहाँ हो गई? झालावाड़। फूल मंडी, फूल मंडी कहाँ है? अजमेर में है। किन्नू मंडी अजमेर में भी कहाँ फूल मंडी? पुष्कर में। किन्नू मंडी, किन्नू मंडी कहाँ? गंगानगर में है। अमरूद मंडी, अमरूद मंडी कहाँ? सवाई माधोपुर में है, क्योंकि सवाई माधोपुर के अमरूद फेमस है। आंवला मंडी चोमू, और चोमू कहाँ? जयपुर में है। मेहंदी, मेहंदी कहाँ की फेमस है? सोजत की, तो मेहंदी मंडी कहाँ? सोजत, और सोजत कहाँ? पाली में है। फिर है ईसबगोल मंडी, ईसबगोल मंडी भीनमाल जालोर में है। ईसबगोल मंडी कहाँ है? भीनमाल, और भीनमाल कहाँ है? जालोर में। ध्यान रखना, राजस्थान में ईसबगोल उत्पादन का प्रमुख जो क्षेत्र है वो जालोर क्षेत्र है, और ये प्रश्न अभी फर्स्ट ग्रेड में पूछा हुआ भी है कि राजस्थान में ईसबगोल उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र कौन सा? तो जालोर है, सिरोही है, नागौर है, ये ईसबगोल उत्पादन के प्रमुख क्षेत्रों में से हैं। अश्वगंधा मंडी, अश्वगंधा मंडी झालरा पाटन है, और झालरा पाटन कहाँ है? झालरा पाटन तो झालावाड़ में है। टिंडा मंडी, टिंडा मंडा साहब, टिंडा मंडी शाहपुरा जयपुर में है। मूंगफली मंडी, मूंगफली मंडी चूंकि मूंगफली सबसे ज़्यादा लूणकरणसर बीकानेर में होती है, इसीलिए बीकानेर को राजस्थान का राजकोट भी कहा जाता है, और मूंगफली मंडी कहाँ? बीकानेर में है। टमाटर मंडी आप देखो तो टमाटर मंडी बस्सी जयपुर में है। फिर है मसाला व सूखे मेवे की मंडी, मसाला व सूखे मेवे की मंडी मोहाना में, और मोहाना क्या है? जयपुर में है। फिर है ये अपने बात करी ली थी कि राजस्थान में मसाला व बीज अनुसंधान केंद्र पूछता तो डूमाड़ा, डूमाड़ा का डूमाड़ा तबीजी जिला कौन सा? अजमेर। स्थापना हुई थी अप्रैल 2000 में। और यही बेटा हमारा कृषि से जुड़ा हुआ टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। इसके चार लेक्चर हमने डिलीवर किए हैं। अगले के नए टॉपिक के साथ में फिर मैं आपके साथ मुलाकात करूंगा। आज के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, शुभकामनाएं, थैंक्स।